विक्रम एस ने आस्मान की सोभा बढ़ाने वाले भारत के पहले नीजी राकेट के रूप में इतिहास रच दिया है। यह मिशन इसकाई रूट के लिए एक महतरपूर्ड मील का पत्थर सावित हुआ है क्योंकि यह उन 80% तकनिकों को मानेता दिला चुका है। भारत का पहला नीजी तवर पर बिक्सित राकेट विक्रम एस चेन्नाई से लगभग 115 किलोमीटर दूर स्री हरिकोटा के स्पेस पोर्ट से सफलता पुर्वक लांच हो गया है। चायों को हासिल करेगा। इसमें कुल 300 सेकेंड का समय लगेगा। इस रो की इस नई उपलब्दी ने एक नया इतिहास रश दिया है। आपको बता दें कि स्काई रूट देश की पहली नीजी स्पेस कमपनी है। देश में पहली बार प्राइवेट स्पेस कमपनी स्काई रूट ने सुक्रवार 18 नवंबर को अपना पहला राकेट विक्रम एस का प्रचेपल कर एक इतिहास बना दिया है। स्काई रूट कमपनी और इसरो के बीच राकेट लांचिंग को लेकर MOU साइन हुआ था। वहीं बिक्रम एस राकेट के साथ तीन पेलोट्स भी हैं जिसमें एक बिदेशी ग्रहक का है। यहाँ स्काई रूट एरो इस्पेस की शुरुवात है। मालुम होकि इस राकेट का वजन करीब 545 किलोग्राम है। वहीं राकेट को बिक्सित करने वाले स्टार्टप स्काई रूट एरो इस्पेस के एक ट्विट में इसके सफल लांच की घोशड़ा की है। इस मिशन का नाम प्रारंभ रखा गया है। चार साल पुरानी कमपनी स्काई रूट के सियो और साह संथापक पवनकुमार ने बताया कि यहाँ एक टेस्ट फ्लाइट है। इसरो ने इसकी उडान के लिए लांच बिंडो तैं किया था। प्राचेपड यान में इस्तिमाल होने वाले इंजन का नाम पूरे राष्ट पती एपीजी अब्दुल कलाम के नाम पर कलाम असी रखा गया है। विक्रम एस राकेट ने त्री हरिकोटा में इसरो के 37 धवन आंतरिच केंदर से सुबा साड़े 11 वजे उडान भरी। राकेट आवाज की गती से पांस गुना अधिक स्विट से आंतरिच की ओर गया। 6 मीटर उचा या राकेट दुनिया का पहला आल कमपोजिट राकेट है। इसमें 3D प्रिंटेट सौलिड थरस्टर लगे हैं ताकि उसकी स्पीन कैपीबिलीटी को संभला जा सके। इसकी सफलता के साथ ही भारत नीजी स्पेस कमपनी के राकेट लांचिंग के मामले में दुनिया के अग्रणी देशों में सामिल हो जाएगा। बिक्रम एस या सिंगल इस्टेश का सब अर्बिटल लांच वीकल है। इस लांचिंग में आम इधन के बजाए लिक्विड नेचुरल गैस और लिक्विड आक्सीजन का प्रियोग किया गया है। बिक्रम एस की सफलता से आंतरिश की दुनिया के कई रास्ते खुलेंगे। बिक्रम एस से कई प्रियोग किये जा रहे हैं। यह एक सब अर्बिटल उडान भरेगा। इस राकेट का वजन करीब 545 किलोग्राम है। माना जा रहा है कि यह देश की सपेस इंडस्ट्री में प्राइवेट सेक्टर की एंट्री को भी नई उचाईयां देगा है। इंद्री मंतरी जितेन सिंग ने कहा कि यह भारत के सपेस इको सिस्टम को बिक्सित करने के लिए एक बड़ा कदम है। यह भारत के स्टार्टप के छेत्र में कदम रखने जा रहे हैं और ये एक एतिहासिक छड़ है मसुहूर भारती बैज्ञानिक और इस्रो संस्था पर डाक्टर विक्रम सारा भाई के नाम पर इस राकेट को नाम दिया गया है राकेट विक्रम इसके साथ दो देशी और एक बीदेशी पिलोट्स भी ज कहना है हमें कमेंट में जरूर बताएं और दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक शेयर करिए अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें